हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका अपने YouTube channel Rohit Goswami law classes में। और आज मैं आपको कराने वाला हूं LLB second year, same है हमारा थर्ड, एक्ट हमारा professionalethics, कोड नंबर है हमारा 3005 और क्वेश्चन नंबर है हमारा सेकंड। अब से पहले मैं आपका एक क्वेश्चन करा चुका हूं, आप प्लेलिस्ट में जाकर उस क्वेश्चन को देख लीजिएगा। क्वेश्चन का जो नाम था पहले का वो था विधि व्यवसाय का अर्थ, और जो आज का जो क्वेश्चन है ये है वकील किसे कहते हैं। ठीक है, वकील किसे कहते हैं क्वेश्चन है हमारा ये, वकील किसे कहते हैं। लेकिन जो हम रीडिंग करेंगे अपनी, जो हम स्टडी करेंगे उसमें पहले रहेगा वकील कैसे बनते हैं, उन्हें डिग्री प्राप्त कैसे होती है, फिर उसको धीरे धीरे क्रम वाइज ऐसे हम चलेंगे, उसके बाद पता चलेगा वकील किसे कहते हैं। ठीक है, ये सारी प्रक्रियाएं हमारे क्वेश्चन में ऐड हैं, उसे देखेंगे, क्वेश्चन के आंसर में ऐड हैं, उसे अच्छे से देखेंगे। वीडियो को काटना नहीं, क्योंकि ये आपके लिए, आपकी लाइफ के लिए बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, क्योंकि इसी के लिए आज आप यहाँ पे बैठे हुए हो, आप इस वीडियो को देख रहे हो। सभी का सपना होता है कि हम एक अच्छे वकील या जज बने, ठीक है, या किसी अच्छे फील्ड में जाएं जो law से रिलेटेड हो। तो आप इसी दिन के लिए बैठे हो, तो सबसे पहले हम अपनी जो महत्वपूर्ण सीढ़ी होती है वकील वाली, रजिस्ट्रेशन वाली, उसे अच्छे से देखेंगे। ठीक है, वीडियो में चलने से पहले आपसे छोटी सी रिक्वेस्ट है, अगर आपने चैनल को लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज कर लीजिएगा। ठीक है, अब चलते हैं अपने क्वेश्चन की तरफ। क्वेश्चन है हमारा, वकील किसे कहते हैं? वे कौन से व्यक्ति हैं जिन्हें किसी राज्य नामावली में वकीलों के रूप में प्रविष्ट किया जा सकता है। ठीक है, वकील का अर्थ, ठीक है, सबसे पहले धीरे धीरे आराम से देखेंगे, कोई जल्दबाजी नहीं है। वकील अधिनियम 1961 की धारा टू वन के के अनुसार, देखो प्रत्येक वीडियो में आपको बताता हूं, जब हम अपने क्वेश्चन के आंसर को एग्जाम में लिखते हैं या अपनी पर्सनल नॉलेज के लिए हमें सेक्शन को अच्छे से याद करना बहुत जरूरी है, और एग्जाम में ब्लैक एंड ब्लू पेन का इस्तेमाल करना बहुत ज्यादा जरूरी है। ठीक है, अब देखते हैं वकील से तात्पर्य उच्च न्यायालय के किसी वकील, प्लीडर, मुख्तार या राजस्व वक्ता से है जो अन्य वकील की ओर से वक्तव्य देता है, जो सॉरी जो अन्य व्यक्ति की ओर से वक्तव्य देता है। यानी कि जब कोई केस वकील के पास जाता है, जिसका केस होता है, चाहे वादी हो या प्रतिवादी हो, उनकी बातों को जज के सामने पेश करता है, कोर्ट में क्या करता है, पेश करता है। जिस व्यक्ति के अधिकारों का हनन हुआ है, उल्लंघन हुआ है, जिसका केस है, उसकी तरफ से व्यक्ति जो होता है वादी या प्रतिवादी, उसके व्यक्तित्व को व्यक्त करता है वकील।
व्यक्तित्व देता है, बोलता है या पैरवी करता है, तीनों ही काम करते हैं। न्यायालयों में वकील अपने अपने पक्षों की ओर से पैरवी करते हैं। पैरवी की मतलब होता है केस को लड़ना और उन्हें विजयी बनाने के लिए परिश्रम करते हैं, यानी कठिन मेहनत करते हैं, दिन रात एक कर देते हैं अपने क्लाइंट को जिताने के लिए तथा ऐसा करने के लिए अपना परिश्रमिक लेते हैं, यानी कि उस सेवा के लिए जो वो उनको दे रहे हैं, जो मेहनत वो कर रहे हैं, परिश्रम, उसके लिए वो कुछ चार्ज उनसे लेते हैं, ठीक है। सर्वप्रथम वकील के लिए आवश्यक है कि वह किसी मान्यता प्राप्त विश्वविद्यालय से विधि की शिक्षा प्राप्त कर चुका हो। जैसा कि आप सबको पता है कि हम llb क्यों करते हैं। llb करने का रीजन सबसे बड़ा यही है कि जब हम llb की डिग्री कंप्लीट कर लेंगे, llb आपकी तीन वर्ष की हो सकती है, llb हो सकती है तीन वर्ष की, या आपकी बीए llb हो सकती है जो आपकी पांच वर्ष की होती है। इनमें से आपने कोई भी आप एक डिग्री आपने प्राप्त की है, उसके बाद ही आप रजिस्ट्रेशन या नामावली द्वारा वकील बन सकते हो, ठीक है। या ऐसा होता है कि आपने नामावली में रजिस्ट्रेशन नहीं किया है, लेकिन आप क्या हो, सरकारी एडवोकेट बन गए हो टेस्ट के द्वारा, तब वहां पे सरकार के द्वारा आपकी सारी प्रक्रिया कराई जाएंगी। आगे चलते हैं। विधि का अध्ययन निर्धारित प्रतिशत अंकों से पूर्ण करने के बाद ही संबंधित राज्य के बार काउंसिल द्वारा ऐसे व्यक्ति के वकील के पंजीकरण की औपचारिकता पूरी की जाती है। यहाँ पे क्या बोला है, प्रतिशत अंक। देखो प्रतिशत अंक क्या है, सौ परसेंट होते हैं। सौ परसेंट में आपके फोर्टी सिक्स परसेंट होने चाहिए। अगर आपके फोर्टी सिक्स परसेंट से अगर कम है तो आप वकील के लिए अप्लाई नहीं कर सकते हो रजिस्ट्रेशन के लिए, ठीक है। ओवरऑल आपके सभी सेमेस्टर में आपके सिक्स सेमेस्टर होते हैं। अगर आप बी एल एल बी में हो तो आपके दस सेमेस्टर होते हैं। सभी में आपके फोर्टी सिक्स परसेंट होने जरूरी हैं, ठीक है, ओवरऑल परसेंटेज में। और मिनिमम किसी एक सब्जेक्ट में आपके थर्टी सिक्स नंबर होने बहुत जरूरी हैं। सपोज करो जैसे कि आप थर्ड सेम में हो, आप पांच पेपरों के एग्जाम दोगे तो वहां पे आपको फोर्टी सिक्स परसेंट लाना अनिवार्य है। हो सकता है किसी में आपके फिफ्टी नंबर आ जाएं और किसी में आपके 42 आ जाए, तब भी आप क्या हो, पास हो। ओवरऑल आपका क्या है, 46 परसेंटेज बनता हो। अगर आपके 36 से कम है, आपके 35 हैं, 34 हैं, इससे अगर कम है, तब आपकी बैक लग जाएगी, ठीक है। तो आपके ओवरऑल परसेंटेज कैसी होनी चाहिए, 46, और मिनिमम कम से कम एक सब्जेक्ट में आपको 36 नंबर प्राप्त करने हैं, ठीक है। उसी के आधार पर जब आपके 46 आ जाएंगे परसेंटेज और आपकी डिग्री, डिग्री आपको मिल जाएगी, तब आप क्या कर सकते हो, रजिस्ट्रेशन करा सकते हो। उसके लिए आपको प्रक्रिया जो होती है वो आपको फॉलो करनी होगी, वो आपको कार्रवाई करनी होगी, ठीक है। आगे चलते हैं। वकील अधिनियम की धारा 30 में यह प्रावधान किया गया है कि ऐसा व्यक्ति जिसका नाम वकील नामावली में प्रविष्ट है, नंबर 1, उच्च या उच्चतम न्यायालय या अधीनस्थ न्यायालय में किसी न्यायाधिकरण या साक्ष्य लेने के लिए विधिक रूप से अधिकार प्राप्त व्यक्ति के समक्ष तथा ऐसे किसी वकील या प्राधिकारी के समक्ष, मतलब अगर आपका रजिस्ट्रेशन हो जाता है, आप वकील का आपको एक कोड, एक नंबर मिलता है, बैच नंबर होता है, अगर वो आपको मिल जाता है तो आप इन सभी अधिकारों को प्राप्त कर लेते हो जो केस लड़ने के लिए आपको चाहिए। जहां कोई वकील उस समय प्रचलित विधि के अधीन विधि पेशा करने के लिए अधिकृत यानी संपन्न हो, विधि व्यवसाय करने का हकदार है। यानी कि यहां पे बोला गया है अगर आप बी ए llb या llb करने के बाद अगर आप डिग्री प्राप्त कर लेते हो, डिग्री प्राप्त करने के बाद आप रजिस्ट्रेशन करा लेते हो, ठीक है। और ये रजिस्ट्रेशन कहां पे होगा, अगर आप यूपी से हो तो आपका यूपी के बार एसोसिएशन में, एसोसिएशन में आपका रजिस्ट्रेशन होगा। बिहार के हो तो बिहार में होगा। मतलब आप जिस स्टेट के हो, जिस राज्य से हो, उसी स्टेट के बार एसोसिएशन में जाकर आपका रजिस्ट्रेशन होगा। आपको ये नहीं है कि आपकी डिग्री आ गई उसके बाद आपको कुछ कार्रवाई करनी पड़ेगी। आपको क्या है, फॉर्म फिल करना होगा, जो एसोसिएशन आपको नियम बताती है उसके आधार पर फिर आपकी जो है रजिस्ट्रेशन कराया जाएगा। आपको एक छोटा सा टेस्ट देना होता है, ठीक है। अतः यहां स्पष्ट है कि किसी भी न्यायालय में विधि पेशे के लिए सिर्फ विधि स्नातक होना ही पर्याप्त नहीं है, बल्कि उसका वकील नामावली में नाम प्रविष्ट यानी शामिल होना आवश्यक है। प्रविष्ट का मतलब है शामिल होना। सिर्फ यहां पे ये नहीं है कि हमने बी llb या llb की डिग्री पास कर ली, हमारे पास सारे रिजल्ट हैं, डिग्री हैं, पास के हैं, 46% परसेंटेज भी हैं हमारे पास, और हम क्या है अपनी डिग्री के आधार पर हम कोर्ट में जाके केस लड़ सकते हैं। नहीं, आप क्या करोगे, गैर कानूनी काम आप स्टार्ट कर दोगे, जिससे कि आपको जेल हो जाएगी, सजा हो जाएगी। डिग्री होने के बाद आप जस्ट जो है अपना फॉर्म फिल कर सकते हो, आप टेस्ट दे सकते हो, जिससे आपका बन जाएगा रजिस्ट्रेशन कार्ड। अधिवक्ता अधिनियम की धारा 33 के अनुसार, देखो इसमें जितने भी सेक्शन है आपको अच्छे से याद करने हैं, क्योंकि ये आपकी जड़ है, आप इसी से जुड़े हुए हो, इसके बिना आप कुछ भी नहीं हो। सभी बच्चों का सपना होता है कि हमारे पास भी एक रजिस्ट्रेशन नंबर हो, ठीक है, और उसके दम पर हम अब सब कुछ कर दें। ये सबका क्या होता है, सपना होता है। आप जितने बच्चे मेरे छोटे बड़े भाई बहन जो वीडियो देख रहे हैं, आप सभी का सपना है कि हम एक अच्छे वकील, एक अच्छे जज बने। तो जज बनोगे तो उसके लिए आपको अलग प्रक्रिया करनी होगी। अगर आप वकील बनना चाहते हो तो आपको इस प्रोसेस से गुजरना होगा, लेकिन करनी आपको क्या होगी प्रक्रिया। अगर वकील बनना चाहते हो तो इस प्रक्रिया को करोगे, और ये आपका क्या होता है, सबसे पहला सपना आपका यही होता है। आप चले किसी भी लाइन में जाओ, ठीक है, चाहे आप टीचर बन जाओ llb के, चाहे आप बैंक में चले जाओ llb द्वारा, अकाउंटेंट में जो होता है, चाहे आप एक सरकारी वकील बनो, प्राइवेट वकील बनो, या और किसी लाइन में चले जाओ, लेकिन सबसे पहला सपना होता है सभी का वकील का, अगर वकील की डिग्री आपके पास है तो। तो इसके लिए आपको अच्छे से क्या हो, करनी होती है, मेहनत करनी होती है, ठीक है। तो हमें इन सेक्शनों को क्या है, अच्छे से याद करना है, रटना नहीं है, दिमाग में बैठा लेना है बिल्कुल। रटी हुई चीज ज्यादा दिन याद नहीं रहती है, आपको समझना है इन चीजों को, है ना। अधिवक्ता अधिनियम की धारा 33 के अनुसार जिसका नाम वकील नामावली में शामिल नहीं है, विधि व्यवसाय का हकदार नहीं होगा। यानी जिस व्यक्ति का नामावली में रजिस्ट्रेशन नहीं है, बार एसोसिएशन में उसने रजिस्ट्रेशन नहीं किया है, उसने टेस्ट पास करके एक कोड नहीं लिया है, बैच नंबर नहीं लिया है, तो वो व्यवसाय यानी वकील का जो व्यवसाय होता है वो नहीं कर सकता है। अधिवक्ता अधिनियम की धारा 45 के अनुसार यानी 45 के अनुसार यदि ऐसा व्यक्ति जिसका नाम नामावली में शामिल नहीं है और किसी न्यायालय में विधि व्यवसाय करता है तो उसे असंवैधानिक मानते हुए 6 माह की कारावास से दंडित किया जाएगा। यानी कि अगर आपके पास डिग्री है, 46% भी है, आप पास हो, और आप चाहे इससे ज्यादा भी आपके पास नंबर हो, आपके चाहे पास नॉलेज ज्यादा हो, चाहे आपने प्रैक्टिस करी हो कहीं पे बैठ के, चाहे आपका अनुभव कितना ज्यादा हो, लेकिन आपका रजिस्ट्रेशन नहीं है और आप वकालत करने बैठ गए, आप केस लड़ने बैठ गए, तो आपको 6 माह की क्या हो जाएगी, जेल हो जाएगी, ठीक है।
इन सेक्शनों को अच्छे से भाई याद कर लेना, ठीक है। एक केस है, जैसा कि मैं प्रत्येक वीडियो में आपको बताता हूं, अगर हम अपने एग्जाम में केसों की मात्रा को अच्छे से रखेंगे, दो तीन, या डेफिनेशन को अच्छे से लिखेंगे, या ब्लैक एंड ब्लू का पेन, ब्लैक एंड ब्लू पेन का इस्तेमाल करेंगे, तो हमारे अच्छे नंबर आने के बहुत ज्यादा चांस रहते हैं। तो इसलिए यहाँ पे एक केस, केस है, नीलगिरी बार एसोसिएशन बनाम टी के महालिंगन, 1998 सुप्रीम कोर्ट। इसमें उच्चतम न्यायालय ने कहा कि अदालत का पेशा एक आदर्श और पवित्र व्यवसाय है। जनसाधारण वकील को आदर की दृष्टि से देखता है। भाई सबकी उम्मीदें किससे जुड़ी रहती हैं? वकील से जुड़ी रहती हैं। ऐसी स्थिति में यदि कोई व्यक्ति निर्धारित योग्यता और पंजीकरण के बिना इस व्यवसाय की प्रतिष्ठा को आघात पहुंचाने वाला कार्य करता है तो ऐसा वकील सहानुभूति का पात्र ना होगा, उसे कठोर दंड दिया जाना ही उचित होगा। एक सपोज करो कोई व्यक्ति है, बहुत ज्यादा परेशान है, वादी हो या प्रतिवादी हो, उसके अधिकारों का क्या हुआ है, हनन हुआ है, लेकिन उसने किसी ऐसे व्यक्ति को अपना केस दे दिया, उसे तो पता नहीं है, उसे ने तो देखा कि भाई ये कोर्ट में क्या करता है, प्रैक्टिस करता है और शायद ये वकील ही होगा, और उसने इस प्रकार से सबको दिखा रखा है क्या मैं एक वकील हूं, ठीक है। वादी या प्रतिवादी इस वकील के पास केस ले आते हैं और ये किसी कारण से फंस जाते हैं इस वकील के चक्कर में, और ये क्या होते हैं, परेशान होते हैं फिर बाद में। तो इनके जो अधिकार मिलने वाले थे, वादी हो या प्रतिवादी हो, तो वो इनको नहीं मिलेंगे, क्योंकि इनका समय क्या होगा, बर्बाद होगा। तो इन्होंने इसको क्या करा है, गुमराह किया है, चार सौ बीसी करी है इनके साथ, इन्हें परेशान किया है। तो कोर्ट क्या कहती है, जो नकली वकील है, चाहे आपके पास डिग्री बेशक हो, तब आपको छह महीने की क्या होगी, जेल होगी, छह महीने की। क्यों? क्योंकि आपने वादी प्रतिवादी और प्लस कोर्ट को क्या करा है, गुमराह किया है, ठीक है, कानून का उल्लंघन किया है। आगे देखते हैं, वकील के रूप में किसी राज्य की नामावली में दर्ज होने के हकदार, मतलब जिस राज्य से आप हो, आप उस राज्य के बार एसोसिएशन में जाके आप रजिस्ट्रेशन करा सकते हो, ठीक है। वकील अधिनियम 1961 की धारा 24 के अनुसार नंबर वन, कौन आवेदन कर सकता है? वह भारत का नागरिक हो। सबसे पहले तो वो भारत का नागरिक हो। भारत में किसी अन्य देश के व्यक्ति को वकालत करने का मौका नहीं दिया जाता, ना ही ऐसा कानून है। दूसरा, 21 वर्ष की आयु पूरी कर ली हो, 21 वर्ष क्या प्राप्त कर चुका हो। तीसरा, भारत के किसी मान्यता प्राप्त विश्वविद्यालय से विधि की उपाधि प्राप्त की हो। ऐसा नहीं कि आपने कहीं से भी एक नकली या जाली प्रकार की आपने क्या बनवा ली, llb की डिग्री बनवा ली और उसके आधार पर, या बी llb की आपने क्या बनवा ली, डिग्री बनवा ली और उसके आधार पर आप कहाँ चले गए, रजिस्ट्रेशन कराने चले गए आप, और आप पकड़े गए तो आपको क्या होगी, जेल होगी। तो ऐसा विश्वविद्यालय होना चाहिए जो मान्यता प्राप्त हो, ठीक है। नम आगे चलते हैं। वह सभी शर्तें पूरी करता हो जो इस अध्याय के अधीन राज्य विधिक परिषद द्वारा बनाए नियमों में निर्धारित की जाए। मतलब उन सभी शर्तों को पूरी करता हो जो एक वकील बनने से पहले उन शर्तों को पूरा किया जाता है। जैसे भारत का नागरिक हो, उसकी आयु 21 वर्ष हो, किसी विश्वविद्यालय जो मान्यता प्राप्त हो उसे उसने llb या बी llb की डिग्री प्राप्त की हो। इस प्रकार से आगे उसने भारतीय स्टाफ शुल्क यदि हो तो, अगर यदि हो तो देख लेना यहां पे लिख रहा है यदि हो तो, और राज्य विधिक परिषद को 600 रुपये तथा भारतीय विधिक परिषद को, यहां पे है राज्य विधिक परिषद को 600 रुपये तथा भारतीय विधिक परिषद को 150 रुपये बैंक ड्राफ्ट द्वारा उस परिषद के पक्ष में देकी नामांकन फीस देती है। ड्राफ्ट होते हैं, उसके आधार पर आपको पेमेंट करना होता है, एक प्रक्रिया होती है, उस प्रक्रिया के प्रोसेस को आपको क्या करना होता है, पूरा करना होता है। यदि कोई व्यक्ति अनुसूचित जाति या अनुसूचित जनजाति का प्रमाण देता है तो उसकी फीस राज्य विधिक परिषद को संदेश नामांकन फीस 125 रुपये होगी। ठीक है, आगे चलते हैं। स्पष्टीकरण, किसी व्यक्ति को भारत के किसी विश्वविद्यालय से विधि की उपाधि उस दिन से प्राप्त होगी जिस दिन परीक्षा के द्वारा विश्वविद्यालय सूचना घोषित करता है। यानी कि आप ये नहीं है कि आप बी ए llb में हो या आप llb में हो, आपने जिस दिन आपने लास्ट पेपर दिया है, आपका बी ए llb का लास्ट पेपर या llb का आपका लास्ट पेपर, तो आप ये नहीं कहोगे कि मैंने llb कर ली है, आपका रिजल्ट आ गया है, आप पास हो गए हो। जिस दिन आपका रिजल्ट आ गया है पास का, उस दिन से आप माने जाओगे। उसके बाद जिस दिन आपके पास डिग्री आ जाएगी, भाई पास होने के बाद तो डिग्री मिली जाती है, बनी जाती है। जिस दिन आप बिल्कुल लास्ट पेपर देने के बाद आप क्लियर पास हो जाओगे, बिल्कुल क्लियर पास हो जाओगे, उस दिन से आप रजिस्ट्रेशन करने के लिए योग्य माने जाओगे।
वह आवेदन वह आवेदन पास दिन के दो वर्ष के अंदर, उसके बाद नहीं, ठीक है। आपने जिस दिन पास किया है उसके दो वर्ष के अंदर आपको आवेदन करना अनिवार्य है। आगे चलते हैं। और देखो समय समय पे कुछ चीजें ऐसी होती हैं जो चेंज होती रहती हैं। आप ऐसा ना समझना कि ये वीडियो है ये लाइफ टाइम इसी प्रकार से रहेगी, क्योंकि अभी वर्तमान समय में हम देख रहे हैं हमारी विधि में बहुत उतार चढ़ाव हो रहे हैं, चेंजेस आ रहे हैं और ये समय समय पर क्या हो रही हैं, संशोधन हो रहे हैं, ठीक है। अगर आप जैसे समय बीतता है तो आप इसमें जो बदलाव होते हैं उसके आधार पर इसे देखते रहिएगा, ठीक है। बार काउंसिल ऑफ इंडिया बनाम अपर्णा वस्तु मालिक 1994 में अभ्यर्थी कॉलेज में नियमित छात्र के रूप में अध्ययन नहीं कर रहा था। भाई नियमित रूप से मतलब रेगुलर तरीके से जाना चाहिए, इसलिए यह धारण किया गया कि वह वकील के रूप में पंजीकृत होने के लिए अपेक्षित शर्तों का पालन नहीं कर रहा था। मतलब भाई कॉलेज में जाना चाहिए, पढ़ना चाहिए, अपनी हाजिरी देनी चाहिए, तो वो उसी प्रकार से नहीं गया जिस प्रकार से जाना चाहिए। उसके जो रजिस्ट्रेशन हुआ उसको निरस्त कर दिया गया। उसकी बलदेव राज्य Baldev Raj Sharma bar council of India 1989 supreme court. इसमें एक व्यक्ति जिसने विधि की डिग्री दो वर्ष तक व्यक्तिगत छात्र के रूप में प्राप्त कर तथा तृतीय वर्ष की डिग्री नियमित छात्र के रूप में प्राप्त की, इसलिए पंजीकरण के लिए हकदार नहीं माना गया। मतलब दो वर्ष उसने लगातार स्टडी करी और उसने तृतीय वर्ष में इस प्रकार से कार्य नहीं किया तो उसे लायक यानी योग्य नहीं माना गया। आगे एल एम माहुरकर माहुरकर बनाम बार काउंसिल 1996 सुप्रीम कोर्ट। इसमें यह निर्णय दिया गया कि बिक्री कर की वकालत विधि की वकालत नहीं मानी जा सकती। ऐसा व्यक्ति वकील के रूप में पंजीकृत किए जाने के लिए हकदार नहीं है। मतलब अगर आप किसी से खरीदते हो या अपनी डिग्री किसी को बेचते हो और उसके आधार पर वो रजिस्ट्रेशन कराता है तो आप दोनों व्यक्ति क्या है, कानूनी अपराधी माने जाओगे और संविधान का क्या कर रहे हो आप, उल्लंघन कर रहे हो। कुछ भी स्टूडेंट की कमेंट आ रही थी कि सर आपने एक वीडियो ही डाली है, तो मैं बता दूँ आपकी बहुत जल्दी सारी वीडियो अपलोड कर दूँगा जो आपसे, जो आपके क्वेश्चन है, जो आपके पेपर से रिलेटेड है, बहुत जल्दी अपलोड कर दूँगा, आप परेशान ना होइए, ठीक है। और दूसरी बात, ये जो विषय है आपका, जो सब्जेक्ट है, यानी जिसे हम एक्ट बोलते हैं, परेशान होने की बात नहीं, बहुत ज्यादा सिंपल है, आप इससे कवर कर लोगे। जैसा कि मैंने आपको स्टार्टिंग में बताया है, आप परेशान ना होना, मैं बहुत जल्दी अपलोड कर दूंगा। इसको आप एक स्टोरी की तरह पढ़ सकते हो और थोड़ा सा ध्यान दोगे और इसके सेक्शन याद कर लोगे तो आप अच्छे से पेपर कर आओगे। ठीक है, आपने वीडियो को अंत तक देखा है, मुझे अच्छे से सुना है, उसके लिए धन्यवाद। अगर किसी स्टूडेंट को हमारे पीडीएफ नोट्स चाहिए तो आप पेमेंट करके उन्हें परचेज कर सकते हो। टेक केयर, बाय बाय, जय हिंद, जय भारत।